खुछ ही दिनों में छट महापर्व की सुरुवात होने वाली है ऐसे में बिःण आने वाले लोगों को संक्या में बढ़ोत्री होते जा रही है लोगों की इसी भरती भीर को देखते वे रेलवे के दोरा बिहार आने वाले लोगों को थोड़ी सहूलियत पहुचाने की कोशिश की गई है बता दे कि भाटिये रेंवे की दोरा भीर को देखते वे अतरिकten festival special train चलवाने का फैसला लिया गया है रेंवे ने ये फैसला लिया है कि पहरे से चल रही पुजा special trainों के अलावाद 10 जोरी और पुजा special trainों को चराया जाएगा ताकि बिहार आने वारी लोगों को टिकेट मिल सके और वो अपने घड़ा सके फिलाल वैसे लोग जो बिहार आना चाहते हैं उन्हें ट्रेनों में टिकेट नहीं मिल पा रहे हैं वही अगर फ्लाइट की बाद की जाए तो इनकी किराए आसमान छुरह हैं वज़े से लोग इस यात्रा नहीं कर पा रहे हैं आपकी जानकारी के लिए बता दे कि आम दिनों में जहां दिल्ली से बिहार आने का किराया किवल पांच हजार हुआ करता था वहीं त्योहारों को देखते वे किराया अब 34,000 रुपए तक पहुँच चुका है ऐसे में भारत 6, 2, 4 और सुन्ने 8, 6, 2, 3 है जो कि राची पतना राची छट स्पेशल फ्रेन है गारी संख्या सुन्ने 8, 6, 2, 4 राची से पतना जाने वाली छट स्पेशल फ्रेन को 29 ओक्टूबर को खोली जाएगी जो 11, 10 से खुल कर अगले दिन सारे 10 बजे पतना जंक्सन पहुँचेग गारी संख्या सुन्ने 8, 6, 2, 3 है जो कि 30 ओक्टूबर को सारे 11 बजे पतना से खुलेगी और उसे दिन सारे 8, 35 बजे राची पहुचेगी ये दोनों स्पेशल फ्रेन लोहर दग्गार, टोडी, लातेहार, बरवाधी, डाल्टेन गंज, गरवा रोड, सोन नगर गया एवं जहानाबाद स्टेशन पर रुखते वे अपने गंतवे स्थान पर पहुचेगी इसके साथ ही ग्वालियर बरॉनी स्पेशल फ्रेन का भी परिचालन किया जा रहा है ग्वालियर बरॉनी स्पेशल फ्रेन 26 ओक्टूबर को ग्वालियर से 6 बजे निकलेगी जो अगले दिन जंक संस सारे 6 बजे पहुचेगी वहीं वापसी में बरॉनी ग्वालियर स्पेशल फ्रेन 28 ओक्टूबर और 1 नवंबर को चलेगी जिसका बरॉनी से खुलने का समय सारे 4 बजे है और ग्वालियर पहुचने का समय अगले दिन 4-15 है इन स्पेशल ट्रेनों के परिचालन से तेयोहार के मौके पर सफर करने वाले यात्रियों को काफी लाव मिलेगी वैसे यात्री जिने टिकेट मिलने में परशानी हो रही थी या टिकेट कंफॉर्म नहीं हो पा रहते वे इन स्पेशल ट्रेनों पर सफर कर अपने घड़ पहुंच सकते हैं आज के लिए इतना ही ध जैने बाद